Hey guys, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, आज का पेपर हुआ है SSC CPO का पेपर हुआ है और 23 नवंबर 2020 को सेकंड शिफ्ट का पेपर हुआ है, जिसके अंदर मैथ्स, रीजनिंग और जीके के जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन कुछ क्वेश्चंस को मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। ये सभी के सभी क्वेश्चन स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए क्वेश्चन हैं, व्हाट्सएप पर द्वारा भेजे गए क्वेश्चन हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं। ये सभी के सभी क्वेश्चंस पूछे गए हैं आज के पेपर में। तो आज पूछे गए इन सभी सवालों के जवाब मैं आपको देने वाला हूं। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ यार, इस वीडियो का टारगेट रखते हैं एक हज़ार लाइक का, एक हज़ार लाइक का इस वीडियो का टारगेट रखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए समय न गंवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहुँचते हैं अपने पेज पर। सो गाइस, अब आ चुका हूँ मैं अपने पेज पर। अपना पहला सवाल है, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई? इसका सही जवाब है, फॉर्मेशन हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी 11 दिसंबर 1946 को। 1946 को यूनिसेफ की स्थापना हुई थी। U N I C E F, UNICEF इसको बोलते हैं। तो यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो इसका सही जवाब है, जल में घुलनशील विटामिन है बी और सी। विटामिन बी और विटामिन बी और सी, ये दोनों के दोनों ही जल में घुलनशील विटामिन हैं। ए, ई, डी, के, ये चार विटामिन ऐसे होते हैं, ये जल में घुलनशील नहीं होते। ये किस में घुलनशील होते हैं? तो ये होते हैं वसा में घुलनशील होते हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 पद्म भूषण किसे मिला? 2020 का पद्म भूषण कितने लोगों को मिला, ये क्वेश्चन था। तो 16 शख्सियतों को मिला था, 16 लोगों को मिला था पद्म भूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को, 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। और ओजोन दिवस से ही रिलेटेड है 1993 का, उन्नीस सौ तिरानवे बानवे का एक प्रोटोकॉल था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये भी इसी से संबंधित था। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो डोमार, डोमाराजू गुकेश, ये 2019 में भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन हैं? तो बीसीसीआई के वर्तमान अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट हैं सौरभ गांगुली। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्स अनुसूची में कौन सा राज्य शामिल है? छठवीं अनुसूची की बात की जाए तो छठवीं अनुसूची में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244 के अनुसार असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों एवं प्रशासन के प्रावधान के बारे में बताया गया है।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्विटर के संस्थापक कौन हैं? ट्विटर के संस्थापक कौन हैं? तो ट्विटर के संस्थापक हैं Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone और इवान विलियम्स। ये सभी ट्विटर के क्या हैं? संस्थापक हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेखला चेडोर किस राज्य की पारंपरिक परिधान है? तो इसका सही जवाब है असम का। आपसे सत्रिया पूछ सकता है, सत्रिया लोक नृत्य किस राज्य का है, बिहू नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है, तो ये भी पूछ सकता है। ये दोनों कहाँ के हैं? असम के हैं। और मेखेला चेडौर ये भी प्रधान कहाँ का है? असम का है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान टू का वजन कितना है? तो चंद्रयान टू का कितना वजन है? तो अड़तीस सौ पचास kilogram, three point eight ton Chandrayaan two का वजन है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निबल कितने बाइट के बराबर होता है? तो इसका सही जवाब है आधा बाइट के बराबर। एक निबल आधा बाइट यानी कि चार बिट के बराबर होता है। कितने के बराबर होता है? चार बिट के बराबर होता है एक निबल। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जोग या गरसोप्पा जलप्रपात है, जो कि शरावती नदी पर है और कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? तो rail coach factory Kapurthala Punjab में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? कपूरथला पंजाब में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूत्रवाहिनी को किडनी से मूत्राशय तक कौन ले जाता है? तो इसको ले जाता है यूरेटर, यानी कि मूत्रवाहिनी इसको ले जाती है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कसका भिकी बिका किस जीव का अपेंडेज होती है? तो कसाबिकी कुछ जीवाणु बैक्टीरिया और सुकेंद्रित कोशिकाओं से बाहर निकलती हुई एक चाबुक जैसी परिशिष्ट अपडेनेस अपनेडेस होती है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति भवन का निर्माण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में राष्ट्रपति भवन का निर्माण हुआ था। 1929 में राष्ट्रपति भवन का निर्माण हुआ था। किसने किया था? एडविन लुटियंस ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचशील समझौता किसके मध्य हुआ था? तो पंचशील समझौता भारत और चीन के बीच में हुआ था। भारत और चीन के बीच में एक रेखा और होती है, मैकमोहन रेखा, तो ये भी पूछी जाती है, मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच में है? तो भारत और चीन के बीच में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, an era of darkness पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है Shashi Tharoor. An era of darkness the British empire in India पर संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पाल वंश के संस्थापक कौन है? तो गोपाल और ये पुत्र थे धर्मपाल के, तो ये क्या कौन है? पाल वंश के संस्थापक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध ओडिशा में महानदी पर निर्मित बना हुआ है। सो गाइज आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video.